हेलो फ्रेंड्स, आज के इस video में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने lava storm Android mobile phone में आप अपने mobile phone की डिलीट हो चुकी फोटो या video को अपना recover कैसे कर सकते हैं। आज की इस video में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे video को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आप अपने mobile phone की डिलीट हो चुकी फोटो या video को अपना दो तरीकों से recover कर सकते हैं। पहला तरीका ये होता है कि आप अपने mobile phone की सेटिंग के जरिए ही आप जो है डिलीट हो चुकी फोटो को recover कर सकते हैं, और दूसरा तरीका ये होता है कि आप अपने mobile phone में किसी भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का यूज़ करके आप जो है डिलीट हो चुकी फोटो को recover कर सकते हैं। लेकिन आज के इस video में बताने वाला हूँ कि कैसे आप जो है अपने फ़ोन की सेटिंग के जरिए ही आप जो है डिलीट हो चुकी फोटो को recover कर पाएंगे। तो चलिए यहाँ पे video को हम स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो यहाँ पर मैं अपने mobile phone की गैलरी को ओपन कर लेता हूँ। फ़ोन की गैलरी में देखिए मेरे पास एक ये फोटो है, ठीक है। तो इस फोटो को आप ध्यान से देख लीजिए। इस फोटो को पहले तो मैं डिलीट करूंगा, फिर इसके बाद मैं आपको इसे recover करके दिखाता हूँ, ठीक है ना। तो इस फोटो को यहाँ पर जो है मैं पहले तो इसे डिलीट कर देता हूँ इस तरीके से। ये मैंने फोटो को डिलीट कर दिया। अब देखिए इस फोटो को recover करने के लिए आपको करना क्या है, ये जो आपकी फ़ोन की गैलरी है ना, इसमें आपको जो है नीचे की साइड ये, ये चौथे नंबर पे लाइब्रेरी का ऑप्शन है, इसे टैप करना है। आपका जो है ना ये वाला पेज आएगा, इसमें आपको ये ऊपर की साइड चौथे नंबर पे बीन का ऑप्शन होता है, बीन पे टैप करना है तो आपका ये वाला पेज आएगा। बीन का पेज एक तरीके से ना डिलीट का पेज होता है। आप अपने फ़ोन की गैलरी में जितनी भी photo video आप डिलीट करते हैं ना, सारी की सारी इस पेज पे जमा हो जाती है, ठीक है ना, डिलीट वाली। अब देखिए जो फोटो मैंने डिलीट किया था वो भी यहाँ पे आ चुका है। अब देखिए इस फोटो को recover करने के लिए आपको करना क्या है, इस फोटो को आपको उंगली से दबा के रखना है, आपका ये राइट टिक लग जाएगा। इसके बाद आपको नीचे रीस्टोर का ये ऑप्शन टैप करना है। ये जो रीस्टोर है इसे टैप करना है, आपका एक पेज आएगा, इसे अलाउ कर देना है, आपकी फोटो recover हो जाएगी, आपकी फ़ोन की गैलरी में वापस चली जाएगी। हम यहाँ पे एक बार चेक कर लेते हैं कि हमारा photo recover हुआ है कि नहीं हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा जो फोटो जो मैंने डिलीट किया था ये photo recover हो चुका है, अपनी ठीक जगह पर वापस आ चुका है। लेकिन इसमें भी एक जो है ना लिमिट होती है कि आप जो है डिलीट करने के बाद उसे जो है कितने दिनों के अंदर आप recover कर सकते हैं, लिमिट होती है इसमें। लिमिट क्या होती है मैं आपको समझाता हूँ। देखिए लिमिट को समझने के लिए आपको जो है ना बीन वाले पेज में दोबारा जाना पड़ेगा। बीन वाले पेज में देखिए दो जगह पे लिमिट लिखी हुई है, ठीक है। ये देखिए यहाँ पे दूसरी लाइन में लिखा हुआ है सिक्सटी डेज, यानी कि साठ दिनों के अंदर आप जो है डिलीट वाली फोटो को यहाँ से recover कर सकते हैं। और देखिए यहाँ पे आखिरी लाइन में लिखा हुआ है थर्टी डेज, यानी कि तीस दिनों के अंदर भी आप जो है डिलीट वाली फोटो को यहाँ से recover कर सकते हैं। लेकिन ये दोनों लिमिट ना अलग अलग तरीके से काम करती है, साठ दिन और तीस दिन। मैं आपको समझाता हूँ कैसे। देखिए आपको बैक पेज पे आना है। बैक पेज पे आपको राइट साइड की टॉप पर ये जो प्रोफाइल पिक्चर होती है ना, इसे टैप करना है। आपका इस तरीके से पेज आएगा। इसमें देखिए बैकअप की सेटिंग है, ठीक है। तो ये बैकअप इस ऑफ लिखा हुआ है क्योंकि मैंने इस ऐप की बैकअप सेटिंग को यहाँ पे पहले से बंद कर रखा है। अगर आपकी ये बैकअप सेटिंग यहाँ पे ये चालू है ना, तो बंद है ना, ये ऑफ लिखा हुआ है, तो इसके नीचे देखिए आपको ये टर्न ऑन बैकअप लिखा हुआ है। तो इसे टर्न ऑन बैकअप पे टैप करके अगर आप इस बैकअप सेटिंग को चालू कर देते हैं ना, चालू करने के बाद अगर आप कोई भी फोटो को डिलीट करेंगे ना, तो वो फोटो आपकी जो है इस बीन वाली पेज के अंदर साठ दिनों तक पड़ी रहेगी। साठ दिन के अंदर आप उसे recover कर सकते हैं। साठ दिन में recover नहीं किया तो साठ दिन बाद जो है ऑटोमेटिक परमानेंट यहाँ से डिलीट हो जाएगी, ठीक है। तो ये बैकअप सेटिंग चालू करने के बाद कोई भी फोटो डिलीट करेंगे ना, तो वो फोटो आप यहाँ से साठ दिनों में recover कर सकते हैं। ये आपको समझ में आ गया। अब देखिए अगर आप जो है ना बैकअप सेटिंग को बंद कर देते हैं, बंद करने के बाद अगर आप कोई भी फोटो डिलीट करेंगे तो वो फोटो आपकी जो है ना इस बीन वाले पेज में तीस दिनों तक पड़ी रहेगी। तीस दिन में आप उसे recover कर सकते हैं। तीस दिन में recover नहीं किया तो तीस दिन बाद जो है ऑटोमेटिक यहाँ से परमानेंट डिलीट हो जाएगी। आपको समझ में आ गया कि ये साठ दिन और तीस दिन कैसे काम करते हैं। तो ये दोनों लिमिट है, ठीक है ना। तो दोस्तों इस तरीके से आप जो अपने mobile phone की सेटिंग के जरिए ही आप जो डिलीट हो चुकी photo video को recover कर सकते हैं।